Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. आज हम बात करने वाले हैं डॉक्टर रेड्डी इस स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में लगातार गिरावट होते हुए देखने मिल रही है, तो क्या कुछ राय इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पर बनती है और क्या कुछ यहाँ पर मोमेंटम्स बन रहे हैं डॉक्टर रेड्डी इस स्टॉक को लेकर, तो चलिए इस बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले स्टॉक का परफॉर्मेंस आपके सामने रखना चाहूँगी, जहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर पॉइंट सिक्सटी सिक्स परसेंटेज तक की गिरावट देखने मिल रही है। जो स्टॉक का प्रीवियस क्लोजिंग है उससे थोड़ा भी ऊपर स्टॉक जाते हुए हमें देखने को नहीं मिला। प्रीवियस क्लोजिंग के नीचे ही स्टॉक की आज के दिन हमें ट्रेडिंग देखने को मिली। स्टॉक के अगर हम यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो प्रमोटर्स के पास यहाँ पर 26.71% तक का स्टेक देखने को मिलता है। म्यूचुअल फंड्स और नंबर ऑफ म्यूचुअल फंड्स दोनों ही यहाँ पर कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं। हालांकि फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पर अपना स्टेक बढ़ाते हुए देखने मिल रहे हैं। 25.87% से इनका स्टेक बढ़कर 26.26% तक की यहाँ पर होल्डिंग देखने को मिल रही है। लेकिन म्यूचुअल फंड्स जो होते हैं इनके पास काफ़ी माइक्रो एनालिसिस की हुई होती है, तो इसी के चलते उनके ऊपर डिपेंड होता है कि स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपके चांसेस कैसे बन पाते हैं, क्योंकि एक तो प्रमोटर्स भी अपना स्टेक नहीं बढ़ा रहे और ऊपर से म्यूचुअल फंड्स भी अपना स्टेक कम कर रही है, तो थोड़ा देखकर ही आपको इसके अंदर इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन इस बीच अगर देखा जाए तो फार्मा इंडस्ट्री को यहाँ पर ज़रूरत है जो कि गवर्नमेंट रिसर्च की यहाँ पर जो कि एक इनोवेशन चैलेंजेस ला सके, जो कि यहाँ पर सतीश रेड्डी जी यहाँ पर कह रहे हैं। हम यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर इसके चलते अगर यहाँ पर स्टॉक के अंदर रिसर्च के रिलेटेड यहाँ पर सारी बातें जैसे कि डॉक्टर रेड्डीज यहाँ पर कह रहे हैं उनके हिसाब से हुई तो स्टॉक के अंदर एक अपवर्ड मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो 2023 तक की यानी कि जो यहाँ पर बजट आएगा नेक्स्ट ईयर का, तो उसके चलते यहाँ पर जो चैलेंजेस है डोमेस्टिक ड्रग मार्केट्स के ड्रग मेकर्स के लिए, उनके लिए यहाँ पर एक अच्छा खासा रिसर्च का पॉइंट ऑफ व्यू बन सके, ऐसी यहाँ पर बातें डॉक्टर रेड्डी करते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर if India has to be the at the cutting edge of the innovation, our regulatory system also needs to undergo reforms. तो हमें भी रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, ऐसा वो कहते हुए देखने को मिल रहा है, जहाँ पे हमें न्यू काइंड्स ऑफ वर्क की और गोज ऑन इंडस्ट्री की यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी, जो कि सतीश यहाँ पर कहते सतीश जी यहाँ पर कहते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं गवर्नमेंट को। तो यहाँ पर गवर्नमेंट यहाँ पर प्लेटफॉर्म क्रिएट कर सके जहाँ पर लार्ज डोमेस्टिक ड्रग मेकर्स अपने इनोवेशन यहाँ पर कर कर दिखाए। अब यहाँ पर देखा जाए तो कंपनीज यहाँ पर ग्रोइंग हो रही है because there is a market in India, क्योंकि इंडिया में वहाँ पे मार्केट देखने मिल रहा है। लेकिन आउटसाइड में हम जब देखेंगे तो वहाँ पर कॉम्पिटेटिव ज़्यादा देखने को मिल रही है इंडस्ट्री, क्योंकि वो नेक्स्ट लेवल पर काम करते हुए देखने मिल रही है, जहाँ पर उन्हें गवर्नमेंट सपोर्ट करते हुए देखने मिल रही है। इसी के चलते वो भी कह रहे हैं कि इंटरवेंशन क्रिटिकल है, यहाँ पर गवर्नमेंट का भी उन्हें सपोर्ट चाहिए होगा, जहाँ पर वो नए नए इनोवेशंस करके अपने इंडस्ट्री को आगे ले जा सके। तो यहाँ पर टू थ्री के जो बजट्स के आउटलाइन है वहाँ पर रिसर्च इनिशिएटिव्स की यहाँ पर सेक्टर्स को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया जाए, ऐसा वो कहते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर वो कहते हैं कि जो एक कॉम्प्रहेंसिव अप्रोच है इसके टुवर्ड सपोर्टिंग इनोवेशंस के लिए यहाँ पर एफर्ट्स डालने की ज़रूरत है, जहाँ पर कि एस्टिमेटेड फोर लैक्स करोड़ रुपीज़ तक का इंडियन फार्मा इंडस्ट्री को यहाँ पर देना पड़ेगा। यहाँ पर रेड्डी एक्सप्लेन करते हुए देखने को मिल रहे हैं कि जो थ्रू द मल्टीपल एजेंसीज है उन्हें अप्रूवल मिल सके और जो स्पेशली बायोटेक प्रोडक्ट्स है उन्हें यहाँ पर रिक्वायर्ड रिफॉर्म्स यहाँ पर होने हो सके और होल प्रोसेस टेक करने के लिए यहाँ पर एक इनॉर्मस टाइम पीरियड लगता है, तो वो टाइम पीरियड इनको देना पड़ेगा और उसी हिसाब से यहाँ पर उन्हें एफर्ट्स लेने के लिए एस्टिमेटेड भी यहाँ पर देना पड़ेगा। टॉप होल्डर्स की जहाँ तक की बात की जाए इस स्टॉक के अंदर तो ऐसे ऐसे ग्रुप आती है जिनका 2.6 परसेंटेज तक का स्टेक है। गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर है जिनका 1.86 परसेंटेज तक की होल्डिंग है और बिरला ग्रुप की यहाँ पर 1.56 परसेंटेज तक का स्टेक देखने को मिलता है। डॉक्टर रेड्डीज स्टॉक का अगर ऑल टाइम का अगर हम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर स्टॉक ने अब तक इन्वेस्टर्स को seven hundred seven thousand crore rupees के करीब करीब के यहाँ पर स्टॉक को इन्वेस्टर्स ने रिटर्न प्रोवाइड कर कर दिए हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक का जो चार्ट है वो थोड़ा सा डाउन है, लेकिन जैसे स्टॉक के अंदर अच्छी खबरें आती जाएगी वैसे स्टॉक 4500 के लेवल को टच करते हुए देखने को मिलेगा। अभी स्टॉक की लेवल यहाँ पर 4366 के लेवल पर ट्रेड करिए। जैसे स्टॉक का ये पीक पॉइंट था उसके बाद स्टॉक के अंदर रिसेशन देखने को मिला और वापस से स्टॉक के अंदर ग्रोथ देखने को मिली, उसी लेवल पे अभी स्टॉक ट्रेड करते हुए देखने अभी लोअर ट्रेड है लेकिन वापस से स्टॉक यहाँ पर वापस से उसी तेज़ी में आते हुए हमें देखने को मिलेगा और एक न्यू 52 वीक हाई यहाँ पर स्टॉक बनाते हुए आपको जल्दी देखने को मिलेगा। तो ये सारी बातें थी डॉक्टर रेड्डी लैबोरेटरी इस स्टॉक को लेकर। I hope so आप सभी बातें समझ चुके होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। So thank you so much.